दोस्तों, अगर आपके भी redmi a2 Plus के फ़ोन में पावर बटन को लॉन्ग प्रेस करने के बाद यहाँ पे रीस्टार्ट या पावर ऑफ करने का ऑप्शन नहीं मिलता है, बल्कि आपको स्क्रीन पे गूगल असिस्टेंट इस तरीके से बार-बार देखने को मिलता है, तो आप इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। ये आपके दोस्तों सेटिंग से प्रॉब्लम होती है, आप इसको सेटिंग से सही कर सकते हैं। सबसे पहले हम अपने फ़ोन में सेटिंग ओपन करेंगे। इसको सही करने के लिए सेटिंग ओपन करने के बाद कुछ ऐसा इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। ऊपर साइड आप लोगों को सर्च बार दिखेगा, इस सर्च बार पे आपको क्लिक करना है। सर्च बार पे क्लिक करने के बाद आपको कुछ ऐसा इंटरफेस दिखाई देगा। अब यहाँ पे आपको सर्च करना है power, P O W E R power, और इसके बाद आप बटन लिख सकते हैं B U double T O N. सिर्फ आपको पावर बटन लिखना है। इसके बाद यहाँ पे press and hold power button का ऑप्शन मिलता है, आपको इस पर क्लिक करना है। जैसे आप लोग इस ऑप्शन पर क्लिक कर देते हो, अगेन ये ऑप्शन आपके स्क्रीन पे शो होता है, इस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ आप देख सकते हैं press and hold power button का सेटिंग है, इस पर आप क्लिक करते हो तो लॉन्च गूगल असिस्टेंट सेट रहेगा, तो गूगल असिस्टेंट ओपन होगा। Enable power and emergency menu पर क्लिक कर देंगे तो आपके फ़ोन में पावर बटन को लॉन्ग प्रेस करने के बाद आपको रीस्टार्ट और पावर ऑफ करने का ऑप्शन मिलेगा, आपको गूगल असिस्टेंट का ऑप्शन नहीं मिलेगा। तो इस तरीके से आप अपनी प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हो।